Hi guys, welcome back to my YouTube channel Khan coaching classes and myself Aftab Alam. दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं ऑन his Blindness, अपने अंधेपन पर, जिसे लिखे हैं जॉन मिल्टन। दोस्तों ये चौदह लाइन का जॉन मिल्टन का सोनेट है, जिसका सात लाइन मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। यदि आप उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक में वो दिया गया है, आप वहाँ से जा कर के आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, समय न गंवाते हुए हम आपको बताना चाहेंगे कि ये जो पोयम है उसका आठवां लाइन से लेकर के चौदह लाइन तक जॉन मिल्टन साहब बताते क्या हैं। देखिए दोस्तों, पहले ये सात लाइन का मतलब हिंदी में समझ लेते हैं कि हिंदी में क्या कहा गया है। जॉन मिल्टन साहब बताते हैं कि जब वह स्वयं से पूछते हैं कि क्या भगवान मुझे अंधा करने के बावजूद भी मुझसे काम करवाने की इच्छा रखता है, तो उनके अंदर की जो अंतरात्मा होती है उन्हें यह इन सारी चीज़ों को, इस बड़बड़ाहट को रोकती है कि इन सब के बारे में मत सोचे, और उनकी अंतरात्मा उन्हें उत्तर देती है कि भगवान को आवश्यकता नहीं है कि मनुष्य काम करे या ना करे। यद्यप भगवान ने मनुष्य को बना दिया है, वह किसी मनुष्य से कहने नहीं आता है कि तुम काम करो, इसलिए भगवान को कोई आवश्यकता नहीं है कि मनुष्य काम करे या ना करे, और न ही भगवान कभी किसी मनुष्य से किसी गिफ्ट की कामना करता है, किसी उपहार की कामना करता है, बल्कि भगवान के द्वारा दिए गए कष्टों को जो इंसान अच्छे से सह लेता है वह भगवान की सेवा अच्छे से करता है। और भगवान का जो राज्य है वह राजसी है, और भगवान बिल्कुल राजा की तरह निवास करता है। हजारों देवदूत उसके एक ही आदेश पे, चाहे वो धरती पर रहते हों चाहे वो सागर में रहते हों, बिना आराम किए भगवान के एक ही पुकार पर क्या करते हैं, उसकी सेवा करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, लाइन बाय लाइन इसको समझते हैं कि आठवें लाइन से ऑन his Blindness में क्या कहा गया है। देखिए दोस्तों, कहते हैं जॉन मिल्टन साहब, आई फॉन्डली आस्क, मैं मूर्खतापूर्वक पूछता हूँ, बट पेशेंस, लेकिन मेरा धैर्य, टू प्रिवेंट, मुझे रोकता है, दैट मर्मर, और उस बड़बड़ाहट से, सून रिप्लाइज, शीघ्र ही उत्तर देती है। क्या पूछने से रोकता है दोस्तों? जैसा कि आप जानते हैं सातवें लाइन में जॉन मिल्टन साहब ने कहा था कि क्या भगवान मुझे अंधा करने के बावजूद भी मुझसे काम करवाने की इच्छा रखता है। तो आठवें लाइन में वो कहते हैं कि जब मैं यह बात मूर्खतापूर्वक पूछता हूँ तो मेरा जो धैर्य है मुझे यह बात पूछने से रोकता है, और मेरी अंतरात्मा सून रिप्लाई शीघ्र ही उत्तर देती है। क्या उत्तर देती है? God doth not need either man's work or his own gifts. God doth not need, भगवान को कोई आवश्यकता नहीं, ईदर मैंस वर्क, यद्यपि मनुष्य कार्य करे या न करे, भगवान को कोई आवश्यकता नहीं है कि मनुष्य कार्य करे या न करे, आर हिज ओन गिफ्ट्स, न तो भगवान को किसी मनुष्य से उसके खुद के उपहार की आवश्यकता है। Who best bear his mild yoke, जो भगवान के द्वारा दिए गए कष्टों को सह लेता है, दे सर्व हिम बेस्ट, वह उसकी सेवा अच्छे से करता है। फिर से देख लीजिए दोस्तों, इसमें जॉन मिल्टन साहब जब स्वयं से पूछते हैं कि क्या भगवान मुझे अंधा करने के बावजूद भी मुझसे काम करवाने की इच्छा रखता है, तो जब वह कहते हैं, ये सब सोचते हैं, तो आई फाइनली आस्क, मैं मूर्खतापूर्वक जब इस बारे में सोचता हूँ, जॉन मिल्टन साहब बताते हैं कि जब मैं मूर्खतापूर्वक इन सब के बारे में सोचता हूँ तो मेरा जो धैर्य है मुझे इन सोचों को सोचने से रोकती है और मेरी जो अंतरात्मा है वह मुझे शीघ्र ही उत्तर देती है कि भगवान को आवश्यकता नहीं है कि मनुष्य कार्य करे या न करे, और न ही भगवान को किसी चीज़ की, किसी गिफ्ट की कामना वो करते हैं। भगवान किसी गिफ्ट का भी कामना नहीं करते और भगवान के द्वारा दिए गए कष्टों को जो अच्छे से सह लेता है वो उसकी सेवा अच्छे से करता है। आगे देखिए दोस्तों, his state is kingly, भगवान का जो राज्य है, his state उसका जो राज्य है, is kingly वह राजसी, अर्थात भगवान बिल्कुल राजा की तरह निवास करता है। Thousand at his bidding speed, thousand हजारों देवदूत, एट his bidding speed उसके एक ही आदेश पे, एंड पोस्ट ओवर लैंड चाहे वो धरती पर रहते हों, एंड ओशियन चाहे वो सागर में रहते हों, विदाउट रेस्ट बिना आराम किए, they also serve who only stand and wait, वे खड़ा होकर के इंतजार करते हैं और बिना आराम किए भगवान की सेवा करने के लिए तत्पर रहते हैं। हजारों देवदूत, यहाँ से देखिए दोस्तों, भगवान का जो राज्य है वह राजसी है और हजारों देवदूत उसके एक ही आदेश पे, चाहे वो सागर में रहते हों चाहे वो धरती पर रहते हों, बिना आराम किए भगवान के एक ही आदेश पे उनकी सेवा करने के लिए तत्पर रहते हैं। I hope दोस्तों, मुझे लगता है कि आपको पूरा का पूरा वीडियो क्लियर हो गया होगा। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए और दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर लीजिए। दोस्तों आगे भी शेयर करते रहिए ताकि ज़रूरतमंद भाइयों को, बहनों को, जो भी पढ़ते हों उनको यह मिल जाए और वो अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.